बढ़ती उम्र में जोड़ों, हड्डियों और कमर में दर्द शुरू होना लाजिम है, लेकिन ये समस्या कम उम्र में होने लगे तो फिर चिंता का विषय है। आजकल वयस्कों में घुटनों के दर्द की समस्या आम होती जा रही है। हालांकि इसके कई कारण हो सकते हैं, जिसमें से एक है ग्रीस का कम होना। ग्रीस कम होने के कारण चलने फिरने, उठने बैठने और लेटने में समस्या होने लगती है। ऐसे में लोग दवाइयों का सेवन करना शुरू कर देते हैं, जबकि इसे घरेलू उपायों और खाने पीने में भी सतर्कता बरतकर आसानी से सुलझाया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं घुटनों की ग्रीस की चिकनाई वापस पाने के लिए कुछ घरेलू उपाय। घुटनों की ग्रीस को ठीक करने के लिए सेहतमंद डाइट लेना बहुत ज़रूरी होता है। आपको इस समस्या में विटामिन और मिनरल से भरपूर डाइट लेनी चाहिए। हरी सब्जियों का आप सेवन ज़्यादा से ज़्यादा शुरू कर दें। आप अपने खान पान में प्याज, लहसुन, ग्रीन टी, जामुन और हल्दी को शामिल कर सकते हैं। घुटने के दर्द को ठीक करने में नियमित व्यायाम भी बहुत कारगर साबित होता है। रोज़ाना अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो जोड़ों में होने वाले दर्द से धीरे धीरे राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। Stretching, strength training, quadricep squats और हील राइज करना शुरू कर दीजिए। नारियल पानी भी कई तरह की बीमारियों में सहायक होता है। उसमें से एक घुटनों में होने वाले दर्द यानी कि ग्रीस को भी बढ़ाया जा सकता है। इसको पीने से घुटनों में लचक बढ़ती है। नारियल पानी में विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं। यह हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत भी बनाता है। जब घुटनों का ग्रीस कम होने लगती है तो डॉक्टर आपको कुछ सप्लीमेंट लेने की सलाह भी देते हैं। इसलिए अगर आपको भी अक्सर घुटनों में दर्द रहता है या आपके घुटनों का ग्रीस खत्म हो चुका है तो आप कुछ सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। घुटनों की ग्रीस बढ़ाने के लिए आप omega three fatty acid, collagen और अमीनो एसिड सप्लीमेंट ले सकते हैं। ये सभी सप्लीमेंट्स हड्डियों के बीच ऊतक बनाने में मदद करते हैं। इससे ग्रीस बढ़ती है और घुटने मजबूत भी बनते हैं। लेकिन कोई भी सप्लीमेंट बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल भी ना लें। घुटने की ग्रीस बढ़ाने के लिए अखरोट काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। आप हर रोज़ दो अखरोट का सेवन जरूर कीजिए। ऐसा करने से घुटनों की ग्रीस बढ़ने लगती है। ऐसा इसलिए क्योंकि अखरोट में protein, fat, carbohydrate, vitamin E, B six, calcium और मिनरल भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा अखरोट में एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। यह एक प्रकार का फैट है जो सूजन को कम करने में हेल्प करता है। हरसिंगार, जिसे पारिजात और नाइट जैस्मिन भी कहा जाता है, इसके फूल, पत्ते और छाल का उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। इसके पौधे आपको अपने घर के आसपास भी देखने को मिल जाएंगे। इस पौधे के पत्ते जोड़ों के दर्द को दूर करने और घुटनों की ग्रीस बढ़ाने में मददगार होते हैं। इसके पत्तों में टैनिक एसिड, मेथिल सैलिसिलेट और ग्लूकोसाइड होता है। ये द्रव्य औषधीय गुणों से भरपूर है। घुटनों की ग्रीस बढ़ाने के लिए हरसिंगार के तीन पत्तों को पीसकर पेस्ट बना लें। फिर इस पेस्ट को एक बड़े गिलास पानी में मिलाकर धीमी आंच पर पकाएं। जब पानी आधे से आधा रह जाए तो इसे छानकर हल्का ठंडा करके पिएं। इस काढ़े का सेवन सुबह खाली पेट ही करें। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।